Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं ये एक सिंगल कलर की डिज़ाइन का पैटर्न लेके आई हूँ। बहुत ही इजी है ये पैटर्न। इस पैटर्न को आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में बना सकती हैं। Sweater, Jacket, Cardigan कहीं भी आप इसको बना सकती हैं। बच्चों के Sweater में, बड़ों के Sweater में ऑल ओवर इस डिज़ाइन को डालिए या आप चाहें तो फ्रंट पार्ट में डाल सकती हैं। बहुत अच्छे से ये डिज़ाइन सेट हो जाएगी और बहुत ही अच्छी लगेगी किसी भी कलर में। आप अपने मनपसंद किसी भी कलर में इसको बना सकती हैं। तो ये देखिए, ये है राइट साइड इस डिज़ाइन की और ये है इसकी रॉन्ग साइड। तो चलिए इस डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें फाइव के मल्टीपल फंदे चाहिए। Five plus five plus five plus two extra हमारी ये डिज़ाइन सेट हो जाएगी। बॉर्डर के बाद आपको इस डिज़ाइन के हिसाब से फंदे बढ़ा लेने हैं। इसके बाद हमारा ये डिज़ाइन बनना स्टार्ट हो जाएगा। आप चाहें तो बिल्कुल नीचे से गर्ल्स टॉप में ये डिज़ाइन बना सकती हैं। तो इसके लिए आपको बिल्कुल नीचे से ये स्टार्ट करना होगा। तो आप फंदे डालिए, एक रॉन्ग साइड बिन लीजिए, इसके बाद इस डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट कर सकती हैं। और फंदे देखिए, इस तरीके से ये पांच फंदे हैं हमारे, दो ऐसे और तीन फंदों की हमारी डिजाइन है। फिर दो फंदे बीच में दो डिजाइन के गैप के लिए, फिर तीन फंदे की हमारी ये डिजाइन है। और लास्ट में प्लस टू, क्योंकि इस डिजाइन को हमें सेट करना है, दो स्टार्टिंग में, दो लास्ट में। तो जैसे हमारे दो डिजाइनों के बीच में दो दो फंदों की गैपिंग आ रही है, ऐसे ही लास्ट में दो हम रखेंगे फंदे, जिससे कि हमारी ये डिजाइन अच्छे से सेट हो जाए। तो देखिए यहाँ पे मैंने five plus five plus five करते हुए ट्वेंटी टू फंदे लिए हैं प्लस टू करके। तो पहली सिलाई मैं राइट साइड से स्टार्ट करूंगी, रॉन्ग साइड मैंने एक देखिए उल्टी सिलाई बना के इसको कंप्लीट कर लिया है। और अब हम फर्स्ट रो राइट साइड से स्टार्ट करेंगे। बॉर्डर के जस्ट बाद आप स्टार्ट कर सकती हैं इसी तरीके से। तो देखिए सबसे पहले दो फंदे उल्टे बना लेंगे, ऊन पीछे करेंगे और ये तीन फंदों का हमारा पैटर्न है। तो तीसरा फंदा हम इसको ऐसे लेंगे और इन दोनों फंदों के ऊपर से ऐसे करते हुए इस तरह से देखिए बाहर करेंगे सिलाई से और इसको गिरा देंगे। हो गया दो फंदा। इसको हम फिर से तीन फंदे करेंगे तो एक फंदा बनाएंगे सीधा, ऊन सिलाई पे ऐसे लपेटेंगे और फिर सीधा बिन देंगे। तो यहाँ पे ये जाली पड़ जाएगी और हमारे फंदे भी तीन हो जाएंगे, जो तीसरा फंदा हमने सिलाई से उतार के निकाल दिया है। एक बार फिर देखिए इन्हीं पांच फंदों को हमें रिपीट करना है। तो दो फंदे उल्टे बिन लेंगे, उन पीछे और ये तीसरा फंदा इस तरीके से सलाई पर से दोनों फंदों के ऊपर से करते हुए निकाल के गिरा देंगे। अब इन दो फंदों का तीन फंदा बनाना है तो एक सीधा यान ओवर करेंगे और इससे हमारी जाली पड़ेगी और एक सीधा। एक बार फिर देखिए, दो उल्टे फंदे, ऊन पीछे, तीन फंदे का पैटर्न है ये बेसिकली, तो ये तीसरा फंदा हम उठा के ऐसे निकाल देंगे और एक सीधा यान ओवर, एक सीधा। छह सिलाइयों का हमारा ये पैटर्न है। तो एक बार फिर दो उल्टे फंदे, उन पीछे, तीसरा फंदा देखिए इस तरीके से ऐसे निकाल के गिरा देंगे और एक सीधा यान ओवर और एक सीधा, लास्ट में दो उल्टे फंदे जो हमने एक्स्ट्रा रखे हैं। ये हो गई हमारी पहली सिलाई कंप्लीट। दूसरी सिलाई जो फंदे जैसे हैं उसको हम वैसे ही बीनेंगे। तो रा, राइट साइड से हमने दो उल्टे बीने हैं लास्ट में, तो रॉन्ग साइड से हम बनाएंगे दो सीधे फंदे, ऊन अपनी तरफ करेंगे और अब तीन उल्टे फंदे। तो एक, ये देखिए जो जाली हमने यान ओवर किया था सिलाई पे फंदे लपेट के, और एक ये तीन फंदे उल्टे हो गए, ऊन पीछे। इन्हीं पांच फंदों को रिपीट करना है, तो दो सीधा, ऊन अपनी तरफ, तीन उल्टा, एक दो तीन। एक बार फिर से दो सीधा, ऊन अपनी तरफ, एक दो तीन। एक बार फिर दो सीधे फंदे और तीन उल्टे फंदे, एक दो तीन, ऊन पीछे करेंगे और दो सीधा। ये हो गई हमारी दो सिलाई। तीसरी सिलाई, ये उल्टा फंदा जो है इसको हम इसी तरीके से दो उल्टे बनाएंगे, ऊन पीछे। अब देखिए ये जो तीन फंदे हैं, पहला फंदा हम सीधा बीनेंगे, यान ओवर करेंगे, बीच वाला ये फंदा फिर सीधा बीनेंगे, फिर से यान ओवर करेंगे और फिर सीधा बीनेंगे। तो यहाँ हो गए हमारे टोटल ये पांच फंदे। ये दो उल्टे फंदे जैसे हमारे थे वैसे ही हैं, यहाँ बीच वाले जो फंदे हैं ये हो गए पांच फंदे। अब इसी को फिर से रिपीट करना है। तो देखिए दो उल्टे फंदे, ऊन पीछे। अब देखिए ये जो तीन फंदे हमारे हैं ये हमारे हो जाएंगे पांच। तो सबसे पहले एक सीधा हम बना लेंगे, यार्न ओवर, बीच वाले फंदे को सीधा बीनेंगे, यार्न ओवर, फिर तीसरे फंदे को भी सीधा बीन देंगे। तो यहाँ हो गए तीन फंदे के पांच फंदे। फिर से रिपीट करेंगे, दो उल्टे फंदे, ऊन पीछे। अब ये जो तीन फंदे हैं हमारे, एक सीधा, यार्न ओवर, एक सीधा, यार्न ओवर, एक सीधा। फिर ऊन अपनी तरफ करेंगे, दो उल्टे फंदे, ऊन पीछे, एक सीधा, यार्न ओवर, एक सीधा, यार्न ओवर और दो उल्टे फंदे। तो ये हो गई हमारी देखिए तीसरी सिलाई। चौथी सिलाई एक बार फिर से जो फंदे जैसे हैं उसको वैसे ही बनाएंगे। तो देखिए दो सीधे फंदे, ऊन अपनी तरफ करेंगे और अब ये हमारे पांच फंदे हैं, इन पांच फंदों को हम उल्टा ही बनाएंगे। तो एक, दो, तीन, चार और ये पांच, ऊन पीछे दो सीधा, ऊन अपनी तरफ, एक, दो, तीन, चार और ये पांच, ऊन पीछे फिर से दो सीधे फंदे, ऊन अपनी तरफ, एक, दो, तीन, चार और ये पांच उल्टे फंदे, ऊन पीछे एक बार और दो सीधे फंदे, एक, दो, तीन, चार, पांच उल्टे फंदे, ऊन पीछे, लास्ट में दो सीधा। ये हो गई हमारी चार सिलाई यहाँ पे कंप्लीट। फंदे देखिए यहाँ पे जो बढ़ गए थे, अब ये पांचवी सिलाई में हमारे फंदे कम होंगे। तो अब दो उल्टे, ऊन पीछे। अब देखिए ये जो पांच फंदे हैं इसको हमें तीन फंदा करना है। तो ये जो पहला फंदा है इसको हम उतार के ऐसे पलट देंगे सिलाई पे, और ये दूसरा फंदा ये इसको लेके पीछे की तरफ ऐसे हम एक कर देंगे, दो का एक। बीच वाला फंदा सीधा बनाएंगे और अब ये और ये फंदा इसको हम इधर की तरफ दो का एक बिन देंगे ऐसे। तो ये जो फंदे हमने बढ़ाए थे तीसरी सिलाई में, तीन का दो फंदा बढ़ा के पांच फंदा किया था, ये फिर से तीन फंदे हो गए।
तो इस तरीके से हमारा फंदा फिर से बराबर हो जाएगा। अब दो उल्टा ऊन पीछे, ये जो पांच फंदे हैं इन्हीं को रिपीट करना है। तो देखिए अभी हमारे ये सात फंदे हैं, दो ये और पांच ये। तो ये पहला फंदा ऐसे सिलाई पर से उतार के पलट के चढ़ा लेंगे फिर से उसी सिलाई पे, दूसरा फंदा लेंगे साथ में और दो का एक ऐसे बना देंगे, एक सीधा। और अब ये जो दो फंदे हैं इसको हम इस तरीके से दो का एक करेंगे जैसे हम सीधे फंदे बिनते हैं। ऊन अपनी तरफ एक बार फिर रिपीट करेंगे, दो उल्टे फंदे, ऊन पीछे, पहले फंदे को उतार के ऐसे पलट के सिलाई पे चढ़ा लीजिए, दो का एक करेंगे, एक सीधा बिनेंगे बीच वाला जो है, और ये जो दो फंदे हैं इसको भी हम दो का एक कर देंगे। तो ये हो गए फिर से हमारे पांच फंदे, ऊन अपनी तरफ, दो उल्टा, और इन पांच का तीन करना है। तो ये देखिए ऐसे उतार के पीछे दो का एक बिन लिया, बीच वाला फंदा बिन लिया और इन दो को एक कर देंगे और लास्ट में फिर दो उल्टे फंदे। तो अब यहाँ पे सारे फंदे हमारे बराबर हो गए। जो हमने तीसरी सिलाई में देखिए फंदे बढ़ाए थे ये जाली के तौर पे, अब इस बार हमारे घट के फंदे बराबर हो गए। रॉन्ग साइड फिर सेम जैसे हमारे फंदे हैं, दो सीधे फंदे, ऊन अपनी तरफ, तीन उल्टे फंदे। पूरी सिलाई इन्हीं पांच फंदों को रिपीट करेंगे। देखिए दो सीधा तीन उल्टा, तो ये हो गया दो सीधा तीन उल्टा फंदा, एक दो तीन, फिर से दो सीधा तीन उल्टा फंदा, दो सीधा तीन उल्टा और लास्ट में दो सीधा। ये हो गई हमारी छह सिलाई की डिजाइन यहाँ पे कंप्लीट। ये देखिए, और अब जब फिर हम पहली सिलाई रिपीट करेंगे तो ये देखिए दो उल्टे फंदे स्टार्टिंग में, ऊन पीछे। अब ये तीसरे फंदे को इसके ऊपर से ऐसे उतार देंगे इस तरह से, और इसको हम एक सीधा यार्न ओवर एक सीधा। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा डिजाइन बंध के आएगा। एक बार फिर से देख लीजिए, दो उल्टे फंदे, ऊन पीछे। अब इन तीन फंदों में से देखिए ये तीसरा फंदा, ऐसे करके निकाल देंगे। एक सीधा, यार्न ओवर, एक सीधा। तो इन्हीं को हमें रिपीट करते जाना है। पहली सिलाई फिर से हम रिपीट कर रहे हैं तो देखिए दो उल्टे फंदे। अब इन तीन फंदों में से ये तीसरा फंदा सिलाई पर से ऐसे दोनों फंदों के ऊपर से निकालते हुए ऐसे गिरा देंगे। एक सीधा, यार्न ओवर, एक सीधा, दो उल्टे फंदे पर फिर से ये तीसरे फंदे को सिलाई पर से निकाल देंगे। दो फंदों के ऊपर से एक सीधा, यार्न ओवर, एक सीधा, लास्ट का दो उल्टा। तो ये पहली सिलाई यहाँ पे फिर से मैंने रिपीट कर दी। रॉन्ग साइड से जो फंदे जैसे हैं सेम वैसे। सीधी सिलाई में हमारा फिर देखिए ये तीन फंदे का पांच फंदा हो जाएगा और फिर रॉन्ग साइड से सेम, और फिर पांचवी सिलाई में हमारे फिर पांच के ये तीन हो जाएंगे। तो इस तरीके से ये हमारा देखिए ये ऐसे हमारा डिब्बी बनता जाएगा और ये डिजाइन इस तरीके से बन के आती जाएगी। तो दोस्तों देखिए, मुझे उम्मीद है कि ये डिज़ाइन आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आती है तो आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिज़ाइन के संग, तब तक के लिए बाय।